अच्छे से कर लिये होंगे नोट बुक में कम्प्लीट कर लिया उगा उसका रिटन पॉर्षन और समझ भी लिये होंगे अब हम आज से इस वीडियो में इस वीडियो से अपना रिविजन पॉर्षन स्टार्ट करेंगे क्यों हुआ हैं ऊसमें हम सेक्षन एक फॉर्स लेंगे कि सेख्शन ए में हमारा फर्स्ट यंजिक्यों तो पहले हम लेसन वन सू टो और तूर ट्री के घीनज चैप्रस के mcq करेंगे then true or false then fill in the blanks then match the following इसी तरीके से आगे का sequence और section हम लेते जाएंगे तो mcq में हम first mcq देखेंगे जो कि है mother's mother is called dash कि मम्मी की मम्मी को हम क्या कहते है नानी, मा, दादी और काकी तो answer है नानी then second which of the falling animals give birth to young ones तो हमने देखा था कि two types के animal होते है एक जिनके body पर hair होते है और skin होती है और एक जो होते जिनके wings होते है feathers होते है तो वो animal जिनके hair और skin होती है वो क्या देते है वो young one को birth देते है और जिनके punk होते है वो लोग क्या करते है अंडे देते है तो अभी options देखेंगे hen, sparrow, elephant और parrot तो इसमें से answer होगा elephant क्योंकि hen, sparrow, parrot के क्या होते हैं? feathers होते हैं, ठीक है? hair नहीं होती है, उनकी skin नहीं होती है Now third one, in which state children use a bamboo bridge while going to school? कि कौन से state में children जो हैं, बच्चे जो हैं वो bamboo bridge का use करते हैं तो हमने देखा था, पहले ही कि awesome जो state है, उसमें bamboo bridge का use करते हैं बच्चे, कहां पर जाने के लिए, स्कूल जाने के लिए तो options में, उत्राखंड, awesome, manipur, पंजाब तो answer, awesome Then fourth one, what kind of sound produced by जुगाड तो हमने देखा था, जुगाड एक टाइप का bike vehicle है उसमें कुछ parts को, different vehicle के parts को joint करके एक vehicle बनाया जाता है जिसका front face जो है, वो bullet की तरह है, बाइक की तरह है तो इसका sound कैसा होता है तो option है, foot foot, ring ring, pp, और चूचू तो answer होगा, foot foot, foot ठीक है, foot foot, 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 फटफटिया बोलते है न इस तरह के sounds जो करते हैं, vehicle तो जुगाड जो है, foot foot का sound करता है Now fifth one, which of the following animal has ears that can be seen तो हमें इसमें बताना है, जो options दिये गए है उनमें से कौन सा ऐसा animal है, जिसके ears को हम देख सकते है तो जिनके feathers होते हैं, वो animals के ear दिखाई नहीं देते और जिनके skin होती है, ठीक है उनके ears और जिनके skin पे hair होते हैं, उनके ears दिखाई देते हैं तो option है, parrot, lizard, pigeon और dog तो answer होगा dog और lizard के जो है, वो छोटे-चोटे hole होते हैं, जो की नहीं दिखाई देते हैं उनके ears नहीं दिखाई देते हैं Now the sixth one, an elephant can sleep for only 2-2 hours in a day तो एक elephant जो है, एक दिन में जो 24 hours होते हैं, उसमें से कितने घंटे सोता है तो हमने देखा था, answer होगा इसमें 2-4 hours दो से 4 घंटे ही वो rest करता है बाकी के, यहां सो वहां वो घूमता है, मस्ती करता, enjoy करता है Now seventh one, in which state the children use wallam, a tiny boat, while going to school तो कौनसे state में बच्चे वल्लम का यूज़ करते हैं, वल्लम हमने देखा था, एक boat होती है, छोटी सी लकडी की बनी होई तो यह कौनसे state में बच्चे यूज़ करते हैं, तो answer है केरिला, options में है केरिला, तामिल नाडू, पंजाब और आसाम, तो answer है केरिला तो अपना revision portion में, यह section A का MCQ यहाँ पर complete होता है, next video में हम true or false लेंगे, तो अच्छे से handwriting में revision heading डालके, आप start करेंगे revision portion लिखना, thank you